मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Vaibhava1। हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और टाइमली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को भी दबाएं, जिससे नए वीडियोस की जानकारी आपको समय से प्राप्त हो सके। धन्यवाद।
नमस्कार, मैं हूं VaibhavaNathSharma और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Vaibhava1। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे 1 सितंबर के पंचांग, राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की। विक्रम संवत 2076 मास चल रहा है भाद्रपद का, तिथि शुक्ल पक्ष की द्वितीया की तिथि है, रविवार का दिन है, नक्षत्र है उत्तरा फाल्गुनी, योग है साध्य और करण है कौलव। और अगर व्रत पर्व और त्योहार की बात करते हैं तो हमारे भारत वर्ष में, हमारी सनातन परंपरा में सुहागिन स्त्रियों का एक बहुत बड़ा पर्व, बहुत बड़ा त्योहार जिसे हरतालिका तीज के नाम से जानते हैं, वो आज मनाया जा रहा है। साथ ही साथ आज की तिथि जो है वाराह जयंती की भी तिथि मनाई जाती है। 2019 में इस बार हरतालिका तीज व्रत को लेकर के भी संशय है कि एक तारीख को तीज मनाई जाएगी हरतालिका तीज या दो तारीख को मनाई जाएगी। जिस तरीके से इस बार जन्माष्टमी पर भी संशय रहा, तो आप लोगों को पूजा का मुहूर्त क्या होगा, सुबह की पूजा का, शाम की पूजा का, व्रत कब करें, ये सारी जानकारी आज के पंचांग में ही उपलब्ध करा देता हूं। तो जिस तरीके से मैंने बताया कि आज ही व्रत मनाया जाएगा, हरतालिका तीज का व्रत आपको 1 सितंबर 2019 में आज की ही तिथि में करना है। सुबह की पूजा का जो शुभ मुहूर्त होगा वो 5:27 से लेकर के सात बजकर के बावन मिनट के अंदर अंदर पूजा करने का मुहूर्त होगा। तथा प्रदोष काल की जो पूजा होगी यानी शाम की जो पूजा होगी उसका मुहूर्त शाम को पाँच बजकर के पचास मिनट से लेकर के रात को आठ बजकर के नौ मिनट तक किया जाना है। तो बहुत ध्यान से समझ लीजिए कि सुबह 5:27 से लेकर के सात बजकर के बावन मिनट तक प्रातःकाल की पूजा होगी और जो प्रदोष काल की यानी शाम की जो संध्या काल की पूजा जिसमें महादेव शिव और माँ पार्वती का पूजन करते हैं, उसमें वो जो पूजा का मुहूर्त होगा वो होगा शाम को पाँच बजकर के पचास मिनट से लेकर के आठ बजकर के नौ मिनट तक। तो दोस्तों, ये तो बात रही आज के पंचांग की, जिसमें मैंने विशेष रूप से आपको हरतालिका तीज की व्रत किस दिन करें, पूजा किस दिन करें, वो जानकारी दी और आज की तिथि में व्रत का क्या मुहूर्त होना, पूजा का क्या मुहूर्त होना चाहिए वो भी बताया। अब बात कर लेते हैं आज के राशिफल की। तो राशिफल के क्रम में सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों को नियोजित रूप से काम करने से व्यावसायिक योजनाएं सफल होंगी। तो अगर आप प्लान्ड वे में काम करेंगे तो आपको आज आपके कार्यक्षेत्र में, बिजनेस में अच्छी सफलता मिले, ऐसे योग आपके लिए दिखते हैं। रोगी को वस्त्र का दान करना चाहिए, गणेश चालीसा का पाठ करना चाहिए और बड़े बुजुर्गों की बातों को, उनकी नसीहतों को दिल पर नहीं लेना चाहिए। वृषभ राशि, वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए कार्य के साथ आज मनोरंजन के उत्तम अवसर भी आपको प्राप्त होंगे। कार्यक्षेत्र में लोगों के साथ अच्छा आज आपका व्यवहार रहने वाला है, दिन अच्छा बीतेगा। वाणी पर संयम रखना चाहिए। माँ लक्ष्मी की पूजा आराधना आपके लिए बहुत जरूरी है, तो लक्ष्मी चालीसा का पाठ करें और आज की तिथि में कोई नया अनुबंध, नया एग्रीमेंट करने से आपको बचना होगा।
मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले जातक लोगों के लिए स्वास्थ्य का ध्यान देना चाहिए। नेत्र विकार की संभावना आपके लिए बनती है, तो आंखों का टेस्ट करा लेना। अगर कोई छोटी मोटी प्रॉब्लम है तो इसको इग्नोर मत करिए, उसको जल्दी से जल्दी टेस्ट करा करके उसका उपचार इलाज कर लेना चाहिए। माता पिता का आशीर्वाद लें। विष्णु चालीसा का अगर पाठ करते हैं तो आपके लिए बेहतर रहेगा। वाहन का प्रयोग बहुत सावधानी से करें। कर्क राशि। कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए आज घर गृहस्थी की चीज़ों के लिए कुछ खर्च करने की स्थिति आज आपके सामने आ सकती है। कोई फैमिली की तरफ से बड़ी डिमांड आ सकती है कि एक पर्टिकुलर चीज़ चाहिए, कोई किचन अप्लायंस हो सकता है, कुछ भी ऐसी परिवार की ज़रूरत की चीज़ पर आज कुछ खर्च करने की स्थिति आपके लिए दिखती है। हनुमान जी की पूजा आराधना करना आपके लिए लाभकारी होगा, तो बजरंग बाण का पाठ आज आप जरूर करें। सोते हुए व्यक्ति की नींद में विघ्न मत डालिए। सिंह राशि। सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए कार्यक्षेत्र में वाद विवाद तनाव की स्थिति दिखाई देती है, तो इस तनाव को अपनी सूझबूझ से आपको दूर करना होगा। आज कार्यक्षेत्र में बॉस के साथ अच्छा संबंध बना करके रखना आपके लिए बहुत ही कल्याणकारी और लाभकारी रहेगा। ओम नमः शिवाय मंत्र का 108 बार जाप करें और अगर संभव हो जाए तो किसी आसपास के शिव मंदिर में जाकर के शिवजी पर कच्चा दूध और जल आज आपको अवश्य चढ़ाना चाहिए। कन्या राशि। कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए दाम्पत्य जीवन में मधुरता का अनुभव रहेगा। जो कुछ वाद विवाद तनाव चल रहा था उससे आपको मुक्ति मिल पाएगी। जरूरतमंद व्यक्ति को मीठा और नमकीन भोजन कराएं। भोजन के बाद स्नान करने से आप बचें। तुला राशि। तुला राशि वाले जातक लोगों के लिए सुखद यात्रा और सुरुचिपूर्ण भोजन के अवसर आज आपको प्राप्त हो सकते हैं। क्रोध करने से आज आपको बचना होगा। कार्यक्षेत्र में लापरवाही आज आप बिल्कुल न करें। राम रक्षा स्त्रोत का पाठ करेंगे तो दिन बहुत अच्छा बीतेगा। दिन का आज आप बढ़िया लाभ ले पाएंगे। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए आज आयात निर्यात करने वाले व्यापारी लोग जो हैं बहुत अच्छा लाभ ले पाएंगे। कुमारी कन्या का पूजन करें। बिना स्नान किए तिलक धारण करने से आपको बचना चाहिए। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए देवी दुर्गा की पूजा आराधना करना, दुर्गा चालीसा का पाठ करके कुमारी पूजन करेंगे तो आपको कहीं अच्छा उसका लाभ मिलेगा। धनु राशि। धनु राशि वाले जातक लोगों के लिए कोई प्रिय वस्तु जो कुछ समय पहले गुम गई थी, खो गई थी या चोरी हो गई थी, आज अचानक से वो कहीं आपको मिल जाए, उसके प्राप्ति के योग आपके लिए बन रहे हैं। तो आज के दिन को शुभ बनाने के लिए करना यह है कि एक साबुत हल्दी की गांठ आपको किसी भी जलाशय में, साफ सुथरे जलाशय में प्रवाहित करना चाहिए। मध्य रात्रि में स्नान करने से आप बचिए। मकर राशि। मकर राशि वाले जातक लोगों के लिए प्रिय व्यक्ति, पुराने मित्रों के साथ सुखद पलों का आप आनंद ले पाएंगे। पक्षियों को चारा देना चाहिए। दक्षिण दिशा की ओर मुख करके आप भोजन न करें तो आपके लिए उत्तम रहेगा। कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए परिवार के साथ मनोरंजन पर आज बड़ा कुछ खर्च हो सकता है। गणेश अथर्वशीर्ष का पाठ करना, गणेश जी की पूजा आराधना करना आपके हित में होगा। नीले रंग के वस्त्रों के प्रयोग से आप बचें। मीन राशि। <clears throat> मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए जीवन साथी के साथ संबंध प्रगाढ़ होगा। व्यस्तता के बाद भी आज आप परिवार को समय दे पाएंगे। स्नान के जल में थोड़ी सी फिटकरी डाल करके स्नान करना चाहिए। इसके अलावा राम रक्षा स्त्रोत का पाठ करते हैं तो आपको बहुत अच्छा फायदा मिलेगा। पश्चिम दिशा की ओर मुख करके भोजन आप बिल्कुल भी न करें। तो दोस्तों ये तो बात रही आज के बारह राशि की। हम लोगों ने जाना ग्रह नक्षत्र की स्थितियां क्या कहती हैं और दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अब हम लोग बात करेंगे आज के महा उपाय की। आज के महा उपाय में मैं आपको बताऊंगा हनुमान जी के कुछ ऐसे टोटके जो आपकी बड़ी से बड़ी या यूं कहें कि हर समस्या का समाधान ये टोटके कर देते हैं। तो आइए जानते हैं क्या है ये टोटके। सब सुख लहे तुम्हारी सरना, तुम रक्षक काहू को डरना। कलयुग में राम भक्त हनुमान जी को प्रत्यक्ष जीवित और अमर रहने का वरदान प्राप्त है। इसीलिए वे भक्तों की प्रार्थना सुनकर के स्वयं उनकी समस्या को दूर करने के लिए उनकी रक्षा करते हैं, उनको उनकी समस्या से मुक्ति दिलाते हैं। सप्ताह में मंगलवार और शनिवार हनुमान जी का दिन माना जाता है। यही कारण है कि मंगलवार और शनिवार के दिन हनुमान मंदिरों में भक्तों का तांता लगा रहता है, भीड़ उमड़ करके आती है और अपने कष्टों से मुक्ति के लिए हनुमान जी से प्रार्थना करती है। आज मैं आपको हनुमान जी के कुछ विशेष टोटके बता रहा हूं जिनसे आप हनुमान जी को प्रसन्न करके उनकी कृपा प्राप्त कर सकते हैं और ये उपाय करने से निश्चित ही आपकी हर तरीके की समस्या का समाधान आपको प्राप्त होता है। ये सारे उपाय जो हैं बहुत आजमाए हुए, बहुत चमत्कारी और बहुत ही लाभकारी ये उपाय हैं। आइए जानते हैं सबसे पहला उपाय। सबसे पहले उपाय में करना यह है कि सवा किलो उड़द की दाल और 250 ग्राम काले तिल को मिला करके उसका आटा बना लें, उसको पीस लें। अब प्रति मंगलवार इस आटे को गूंथ करके दीपक बनाएं और 11 मंगलवार तक बढ़ते हुए क्रम में हनुमान जी को आप अर्पित करें। जैसे पहले दिन एक दीपक, दूसरे दिन दो दीपक, तीसरे दिन तीन दीपक, इस तरीके से 11 दिन तक आपको <clears throat> 11 दीपक 11वें दिन तक लगाना है। आपको ध्यान ये रखना है कि ये दीपक सरसों के तेल में ही आप जरूर जलाएं, इसके अलावा किसी और तेल का प्रयोग आप न करें। <clears throat> जब 11 दिन पूरे हो जाएं तो घटते क्रम में दीपक आप लगाना शुरू कर दें, यानी 12वें दिन जो है 11 दीपक, 13वें दिन 10 दीपक, इस तरीके से आपको फिर घटते हुए क्रम में आना है। इस उपाय को करने से आपकी हर समस्या से आप मुक्ति पा सकते हैं, चाहे फिर कर्ज की स्थिति हो, व्यापार न चलना हो, नौकरी न मिलने की स्थिति हो, आर्थिक कोई कष्ट की स्थिति हो, अगर आपके परिवार में कोई व्यक्ति बहुत गंभीर रोग से पीड़ित है, ग्रसित है, इलाज वगैरह कराने पर, टेस्ट वगैरह कराने पर भी कोई उसका रिजल्ट नहीं आ रहा है, डॉक्टर कहते हैं कि रिपोर्ट सारी नॉर्मल है, तो ऐसी स्थिति में भी ये उपाय करके शुभ परिणाम प्राप्त किए जा सकते हैं।
दूसरा उपाय है, घर या व्यापार में अगर आप नकारात्मक ऊर्जा अनुभव करते हैं या किसी की बुरी नज़र या जादू टोना का आपको आशंका है, अंदेशा है, उससे आप बचना चाहते हैं, तो जो दूसरा उपाय मैं बता रहा हूं इसको आप करके लाभ ले सकते हैं। करना यह है कि मंगलवार के दिन हनुमान जी के मंदिर जा करके हनुमान जी के बाएं पैर और बाएं कंधे का सिंदूर लेकर के आपको आना चाहिए। अब इस सिंदूर से अपने घर पे या ऑफिस के मुख्य द्वार पर ऊपर की तरफ श्री राम आपको लिख देना चाहिए। मुख्य द्वार के ऊपर श्री राम आप लिख दें। ऐसा करने से आपके घर या ऑफिस पर लगी हुई बुरी नज़र या किसी भी प्रकार का कोई तंत्र मंत्र जादू टोना किया गया होगा तो वो समाप्त हो जाएगा और हनुमान जी आपके घर की, आपके परिवार की, आपके व्यापार की रक्षा स्वयं करेंगे। अगर आप अनावश्यक रूप से होने वाले खर्चों से परेशान हैं और उनसे निजात पाना चाहते हैं तो गोमती चक्र आप एक ले लीजिए। एक नारियल पर सिंदूर लगा करके मंगलवार के दिन हनुमान जी के मंदिर में आप समर्पित करें। इससे आपकी जो कमाई है, जो इधर-उधर नुकसान होती है, मेहनत से कमाई गई आपका जो पैसा है इधर-उधर व्यर्थ के कामों में जाता है, वो अनावश्यक खर्चे आपके तत्काल प्रभाव से इस उपाय को करने से बंद हो जाते हैं। अगर आप अपने आसपास ऑफिस या कहीं भी अपने शत्रुओं से बहुत ज़्यादा परेशान हैं तो प्रतिदिन बजरंग बाण का 3 पाठ आपको करने से बहुत अच्छा लाभ मिलता है, क्योंकि हनुमान जी खुद दुश्मनों से आपकी रक्षा करते हैं अगर आप नियम से पूरी श्रद्धा से 3 पाठ बजरंग बाण का करते हैं तो। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि ये 4 टोटके जो बहुत ही चमत्कारी, बहुत ही प्रभावशाली हैं, आप इनको करके लाभ अवश्य लेंगे। आप सभी से बार-बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर करें, और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल Vaibhava1। नमस्कार, जय हनुमान।
हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के टाइमली अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन भी दबाएं, जिससे कोई भी वीडियो या आवश्यक जानकारी आपसे मिस ना हो पाए। धन्यवाद। मित्रों, यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और व्हाट्सएप के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूं, इन दोनों नंबर पे व्हाट्सएप अवेलेबल है, आप व्हाट्सएप करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और व्हाट्सअप करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।